मैं A K Dewangan Ptd cg school में आप सबका स्वागत है। आइए क्षेत्रमिति इकाई से घन एवं घनाभ से संबंधित प्रश्न देखते हैं। प्रश्न है, तीन घन जिसमें प्रत्येक का आयतन 125 घन सेंटीमीटर है, इनको किनारों से जोड़कर एक घनाभ बनाया गया है। इस प्रकार बने घनाभ का पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। तीन घन है जिसमें से प्रत्येक का आयतन 125 घन सेंटीमीटर है और इनको जोड़कर, इन तीन घनों को जोड़कर एक घनाभ बनाना है। तो हम सबसे पहले ये जो समान घन है उसकी एक कोर की लंबाई ज्ञात करेंगे, कोर एवं भुजा की लंबाई ज्ञात करेंगे। तो माना घन की भुजा या कोर की लंबाई x सेंटीमीटर है। प्रश्न में दिया है कि घनाभ, घन का आयतन बराबर 125 घन सेंटीमीटर। तो हम माने हैं कि भुजा x है तो घन का आयतन x के घात तीन, तो x के घात तीन बराबर 125 घन सेंटीमीटर। तो इस प्रकार x सब यहाँ पर करनी लगाएंगे, जिसका करनी का घात तीन, एक सौ पच्चीस घन सेंटीमीटर घात तीन। एक से घात तीन का जो घात है उसको इस तरफ पक्षांतर करेंगे दाहिना साइड, तो करनी लग जाएगा, जहाँ पर करनी का घात तीन हो जाएगा। तो इस प्रकार इस करनी को जब हम हल करते हैं तो x बराबर पाँच सेंटीमीटर आएगा। तो इस प्रकार यहाँ पर तीन, प्रत्येक घन का जो कोर है पाँच सेंटीमीटर हुआ, जो समान तीन घन है उसका। तो इन तीन घनों को इस प्रकार मिला दिया गया है, जैसे ये पहला घन है, फिर इस किनारे से दूसरा घन को जोड़ा गया है, इस किनारे से तीसरा घन को जोड़ा गया है। तो इस प्रकार हम देख रहे हैं कि ये घनाभ बना और इस घनाभ की लंबाई जो पचपन सेंटीमीटर कोर वाले घन को किनारों को जोड़ा गया है, तो इस कोर की लंबाई पाँच धन पाँच धन पाँच पंद्रह सेंटीमीटर हो जाएगा। चौड़ाई पाँच सेंटीमीटर, ऊंचाई पाँच सेंटीमीटर। तो इसके हम आगे चलें तो इस प्रकार तीनों घनों को जोड़ने पर बने घनाभ की लंबाई पाँच धन पाँच धन पाँच तो पंद्रह सेंटीमीटर हो जाएगा, जैसे हम चित्र में देखें। चौड़ाई बी बराबर पाँच सेंटीमीटर, ऊंचाई सी बराबर पाँच सेंटीमीटर।
अतः घनाभ का पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर दो, फिर कोष्टक में दो गुणित ए बी धन बी सी धन सी ए, ये पृष्ठीय क्षेत्रफल का सूत्र होता है। तो इसमें हम सब मान रख देते हैं। तो दो का दो, ए है पंद्रह, बी के जगह में पाँच, फिर बी के जगह में पाँच, सी के जगह में पाँच, सी के जगह में पाँच और ए के जगह में पंद्रह। तो इस प्रकार इस दो का दो लिखे, पंद्रह पंचे पचहत्तर, पाँच पंचे पच्चीस, फिर पाँच गुणित पंद्रह, फिर पचहत्तर आ गए ये। तो दो का दो, अब पचहत्तर पच्चीस जोड़ने पर सौ होता है और पचहत्तर को जोड़ेंगे तो एक सौ पचहत्तर। तो इस प्रकार दो गुणित एक सौ पचहत्तर और दो गुणित एक सौ पचहत्तर को जब हम हल करते हैं तो इसका आंसर आता है तीन सौ पचास वर्ग सेंटीमीटर। तो तीन सौ पचास वर्ग सेंटीमीटर जो घनाभ बना घनों को जोड़ने पर उसका संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल है, यही आंसर है।